भाई 100 करोड़ के बजट की मूवी ने 16 दिन में 8 गुना कमाई कर ली है। मतलब आप सोचिए कि एक मूवी अगर 100 करोड़ की है और वो मूवी 800 करोड़ केवल 16 दिन में कमा ले, इसका मतलब मूवी जो पहली बात तो टोटल जितना कमाएगी वो बहुत ही ज़्यादा होगा। मतलब मूवी का जो बजट है वो 100 करोड़ का है, वो सबको पता है, जिसमें 35 करोड़ तो Ranbir Kapoor ने लिए थे, 70 करोड़ से कम होके 35 करोड़ रुपए। और अलग अलग जैसे बॉबी देओल जो है उन्होंने 5 करोड़ रुपए लिए। तो जिसके बाद लगभग जो ज़्यादा पैसा लगा फिर बाद में वो प्रोडक्शन में लगा, मतलब कहाँ पर शूटिंग हो रही है और इन सब में लगा। बट बात यह है कि सबसे बड़ी बात यह थी कि कोविड के बाद क्या ये मूवी इतनी चलेगी, तो उस चीज़ का बहुत डर था। इस वजह से Ranbir Kapoor ने अपनी फीस भी कम की थी, 70 से 35 करोड़ करी थी। और इस वजह से और लोगों ने भी मतलब अपना अपना हाथ खींचा था डायरेक्टर और प्रोड्यूसर के लिए, जो कि थे टी सीरीज़ के ओनर। तो मूवी ने अब 800 करोड़ रुपए कमा लिए हैं 16 दिनों में। भारत की अगर बात करें तो 500 करोड़ रुपए ने रुपए मूवी ने कमा लिए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब भी रोज़ मूवी 8 करोड़ 9 करोड़ ऐसा कमा रही है। मतलब अभी भी मूवी हफ्ते या 2 हफ्ते तक तो टिकेगी, मतलब 3-4 हफ्ते तक भी टिक सकती थी। बट दिक्कत आई डंकी से, 21 तारीख को रिलीज़ हो रही है डंकी मूवी, जिसके बाद और साथ के साथ सरदार भी मूवी उसी दिन रिलीज़ हो रही है। तो इस मूवी का कहीं ना कहीं जो एरिया है वो काफ़ी कम हो जाएगा कि भाई इसको स्क्रीन्स कम मिलेंगी, क्योंकि सलार वर्सेस डंकी का इतना बवाल मचने वाला है ना स्क्रीन्स को लेकर, तो ये मूवी तो बहुत ही कम हो जाएगी। तो इस वजह से इसका जो लगभग टोटल कलेक्शन रहेगा अब ऑल रहा है पूरे वर्ल्ड में 835 करोड़ रुपी रुपी रुपीज़ है अभी 16 दिनों के बाद, और एक्सपेक्टेड है कि ये लगभग 25 दिन तक रहे तो 1000 करोड़ का मार्क क्रॉस कर जाए मे बी। और जिसके बाद मतलब ये मैक्स टू मैक्स है 1000 करोड़, उसके बाद ये मूवी रिटायर हो जाएगी सिनेमा घरों से। खैर ये मूवी आपको कैसे लगी और हमारी वीडियो आपको कैसे लगी वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।